आज की इस वीडियो में बात करेंगे realme narzo 60x के tips and trick के बारे में। इस फोन के top 10 most useful feature बताऊंगा जो कि आपको जरूर से यूज करना चाहिए अगर आप यूज कर रहे हैं realme का narzo 60x। काफी अच्छे फीचर्स इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं, तो उनमें से top 10 most useful feature मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताए हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानेंगे इस फोन के मोस्ट यूजफुल फीचरों के बारे में। इस फोन की स्क्रीन को काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि आपका ऐप ड्रॉइड यहाँ पे इनेबल रहता है, आप इसे डिसेबल कर सकते हैं, होम स्क्रीन पर स्टैंडर्ड मोड सेट कर सकते हैं, जो ऐप्स का शेप आप देख रहे हैं आप इनको चेंज कर सकते हैं, आइकन साइज आप रिसाइज कर सकते हैं। ये सभी फीचर आपको बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं। तो ऐप ड्रॉइड को आप सेट किए हुए हैं पहले से ही, आप यहाँ पे सेट करना चाहते हैं स्टैंडर्ड मोड, तो स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, साइड करने के बाद मोड पर क्लिक कीजिए, देखने को मिलेगा होम स्क्रीन मोड, यहाँ क्लिक करना है और स्टैंडर्ड मोड पर क्लिक करके अप्लाई करना है। अब सभी ऐप्स आपकी होम स्क्रीन पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो सभी ऐप्स को आप अपनी होम स्क्रीन से कंट्रोल कर सकते हो, कोई ऐप ड्रॉइड आपका सेट नहीं रहता। इस फोन में जो आप ऐप्स देख पा रहे हो इनका आप रिसाइज कर सकते हो, इनका शेप चेंज कर सकते हो। इसके अलावा जो कंट्रोल पैनल में आप कलर देख रहे हो इनको भी बदल सकते हो। इनको चेंज करने के लिए जाना है फोन की setting में। इसके बाद आपको मिलेगा वॉलपेपर एंड स्टाइल, इस पर क्लिक कीजिए। आइकन्स पर क्लिक करके आपको तीन डिफरेंट डिफरेंट तरीके आइकन्स ऐप्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप इस तरह से उनको सेट करके रख सकते हो। इसके अलावा आप कस्टम पर क्लिक करके अलग-अलग शेप में भी अपनी डिजाइन अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। अब आप इसका यहाँ से स्क्रॉल करने पर रिसाइज कर पाओगे, टेक्स्ट का आइकन आप रिसाइज कर सक-, कर सकते हो। इसके अलावा नेम का जो ऐप नेम है उसको भी आप यहाँ से रिसाइज कर सकते हो। तो ये सब आपको फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा कलर्स पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप जो कलर देखते हो कंट्रोल में जो ऐप्स आपको देखने को मिलते हैं तो यहाँ से आप उनको चेंज कर पाओगे कुछ इस तरह से। ये भी आप डिफरेंट डिफरेंट कलर में यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा आपको यहाँ पे एक और फीचर मिल जाता है, जो भी कलर आपने अप्लाई किया हुआ है स्क्रीन पर उसके हिसाब से भी आप यहाँ पे कलर को सेट कर पाओगे। तो इसके लिए आपको कलर वॉलपेपर पर क्लिक करके आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर देखने को मिलेंगे जो भी वॉलपेपर के अंदर अवेलेबल रहते हैं। यहाँ पे आप जो स्टाइल देख रहे हो इसका भी आप शेप चेंज कर सकते हो। इसके लिए आपको सिंपल क्विक setting पर यहाँ आने के बाद क्लिक करना होगा और आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह के यहाँ पे शेप देखने को मिल जाएंगी। आप यहाँ से भी इनको चेंज कर सकते हो। इसके अलावा जब आप पेज को चेंज कर सकते हैं तो यहाँ पे आप ट्रांजिशन इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हैं। इसको ऐड करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करना है, साइड करने के बाद ट्रांजिशन आप देख पाओगे, यहाँ क्लिक करना है। अब आपको अलग-अलग ट्रांजिशन इफेक्ट्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि स्क्रीन पर लगाने पे आप स्क्रीन कुछ इस तरह से देख पाओगे, जो कि यहाँ पे काफी अच्छी लगती है। अब आप स्क्रीन को चेंज कर देते हैं तो यहाँ पे आप देख पाओगे कुछ इस तरह से आपका ट्रांजिशन देखने को मिल जाएंगे। आप चाहें तो इस फोन की स्क्रीन को डबल टैप करके लॉक करा सकते हैं, चाहे तो इस फीचर को ऑन कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करना है, साइड करने के बाद मोड पर क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगा डबल टैप टू लॉक। इस फीचर को ऑन करना है। अब स्क्रीन को लॉक करने के लिए स्क्रीन पर डबल टैप कर दीजिए, स्क्रीन आपका लॉक हो जाता है। इसके अलावा जब आप डबल टैप करेंगे तब भी आप स्क्रीन को ऑन भी करा सकते हैं।
ये भी फीचर आपको ऑन करना रहेगा। तो सिंपल स्क्रीन पर फिर से टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, साइड करने के बाद मोर पर क्लिक कीजिए और यहाँ से स्क्रॉल करने के बाद आपको ये फीचर ऑन करना है। इसके बाद अब आप स्क्रीन को ऑफ करना चाहते हैं, डबल टैप करेंगे ऑफ हो जाएगा। स्क्रीन को ऑन करने के लिए डबल टैप करेंगे, स्क्रीन ऑन हो जाएगा। इस फोन की स्क्रीन से आप बहुत सारे ऐप्स को कंट्रोल कर सकते हो। वो बनाएंगे आपका कैमरा ऐप्स ओपन हो जाएगा, बी स्वाइप करेंगे आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। इसके अलावा कुछ ऐप्स को भी आप अपने हिसाब से सेट करके रख सकते हो। तो यहाँ पे स्क्रीन ऑफ जेस्चर के आपको काफी अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं। इनको सेट करने के लिए चले जाना है आपको फोन की setting के अंदर। यहाँ आने के बाद स्क्रॉल कर, कर लीजिए। यहाँ से स्क्रॉल करने के बाद आपको देखने को मिलेगा एडिशनल setting, यहाँ क्लिक करना है और देखने को मिलेगा जेस्चर एंड मोशन, यहाँ क्लिक कीजिए। इसके बाद सारी टर्म्स एंड कंडीशन को अलाउ करते हुए आपको मिल जाएगा स्क्रीन ऑफ जेस्चर, यहाँ क्लिक करना है और ये ऑन कर लेना है। जिसके बाद अगर आप कैमरा ऐप्स को ओपन करना चाहते हो तो इस फीचर को ऑन कर दीजिए एंड गॉट इट पर क्लिक कीजिए। अब कभी भी आपको कैमरा ऐप्स ओपन करना है तो लॉक स्क्रीन पर आपको ओ बनाना होगा, आपका विदाउट स्क्रीन अनलॉक ये कैमरा ऐप्स ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप कैमरा ऐप्स को ओपन करा सकते हो। इसके अलावा इसी तरह से आप फ्लैश लाइट को भी ऑन कर सकते हो, जो कि आपको यहीं पर ये फीचर देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल यहीं पर आ जाइए, जो कि आपको ये फीचर ऑन करना होगा। गॉट इट पर क्लिक करना है। लॉक स्क्रीन पर अब आप बी टाइप करेंगे, आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। सिंपल दोबारा से टाइप करेंगे, आपकी बंद हो जाएगी। इस तरह से आप फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो एंड आप लॉक स्क्रीन पर ही गाने को भी प्ले कर सकते हो, आपको स्क्रीन अनलॉक करने की जरूरत नहीं रहेगी। तो इसके लिए आपको म्यूजिक कंट्रोल फीचर ऑन करना है। आप गाने को प्ले करना चाहते हो तो टू फिंगर से डाउन करके आप गाने को प्ले कर सकते हो। गाने को इस तरह से क्लिक करके नेक्स्ट कर सकते हो। पीछे वाला गाना चलाना हो तो इस तरह से क्लिक करके आप गाने को पीछे वाले चला सकते हो। इसके अलावा कुछ और भी फीचर आपको ऐसे देखने को मिलते हैं जो कि आप अपने हिसाब से सेट करके रख सकते हैं। जैसे कि ड्रॉ ए पर आप कुछ और सेट करना चाहें तो यहाँ पहले इसको ऑन कीजिए, इस साइड क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर तीन अलग अलग फीचर आपको मिलेंगे, unlock, call and open apps. जब आप ओपन ऐप्स को सेलेक्ट करते हो तो अपने फेवरेट ऐप्स को आप सेलेक्ट कर पाओगे। अब जैसे कि यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं यूट्यूब। यूट्यूब को सेलेक्ट करने के बाद लॉक स्क्रीन से ही हम डायरेक्ट यूट्यूब ऐप्स को ओपन कर पाएंगे। ये बनाते ही हमारा यूट्यूब ऐप ओपन हो जाएगा, जैसे कि अभी आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे दो और भी कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएंगे, जिनसे आप अपने हिसाब से जो भी रखना चाहें वो सेट करके रख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कॉल पे सेलेक्ट करेंगे, नंबर आपका डायरेक्टली डायल हो जाएगा लॉक स्क्रीन से ही। तो ये सब फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ पे स्क्रीन ऑफ जेस्चर में आने के बाद ऑन ऑफ करके रख सकते हैं। इस फोन की स्क्रीन पर आप दो ऐप्स को एक साथ यूज कर सकते हैं। कभी भी किसी भी टाइम आपको दो ऐप्स एक साथ यूज करना हो तो पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कर लीजिए। इसके बाद थ्री फिंगर से आपको इस तरह से अप करना होगा, ये आपका स्प्लिट स्क्रीन ऑन हो जाता है। अब नीचे की साइड में आप चाहें तो दूसरे ऐप्स को ओपन करा सकते हो। तो कुछ इस तरह से आपके दो ऐप्स एक साथ ओपन हो जाते हैं। अब ऊपर वाले को चाहें तो नीचे भी कर सकते हैं या फिर आप इसको इस तरह से रिसाइज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस तरह से क्लिक करना होगा, ये आपका रिसाइज हो जाता है, नीचे वाला ज़्यादा एरिया में भी ओपन हो जाता है। स्विच करने के लिए थ्री डॉट पर क्लिक करके आप इस तरह से स्विच भी कर सकते हैं, ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर भी। तो ये आपको काफी अच्छा फीचर देखने को मिलेगा इस फोन के अंदर स्प्लिट स्क्रीन का। फोन में आपको फ्लोटिंग विंडो का भी फीचर मिल जाता है। जैसे कि आप कहीं भी कुछ ऐप्स का यूज कर रहे हैं और आपको कोई और भी ऐप्स ओपन कराना है तो पहले उस ऐप्स को इस तरह से ओपन कर लीजिए, रीसेंट बटन को प्रेस करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद मिल जाएगा आपको फ्लोटिंग विंडो। इस पर आप जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपका ऐप इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब बैकग्राउंड के अंदर किसी भी आप दूसरे ऐप्स का यूज़ कर सकते हो बहुत आसानी से। तो सिंपल है, ये आपका ऑन रहेगा इस साइड में और यहाँ पे आप बैकग्राउंड के अंदर किसी भी ऐप दूसरे ऐप का यूज़ कर सकते हो। इसको आप चाहें तो रिसाइज कर सकते हो, कुछ इस तरह से इस पर क्लिक करेंगे तो ये रिसाइज हो जाएगा। यहाँ से क्लिक करने पे आप इसको डायरेक्टली क्लोज कर सकते हैं। फुल स्क्रीन में ओपन करना ये वाला ऐप्स, तो यहाँ क्लिक कर लीजिए, आपका ये फुल स्क्रीन में भी ऑन हो जाएगा। जब आप इस फोन की रीसेंट बटन को प्रेस करते हैं तो जितने भी ऐप्स आपके यहाँ पे ओपन रहते हैं उनका सभी का कंटेंट आपको देखने को मिलता है। आप इस कंटेंट को हाइड कर सकते हैं, जो भी आपका इस ऐप्स के अंदर कंटेंट शो हो रहा है। तो उसको हाइड करने के लिए थ्री डॉट पर क्लिक कीजिए, हाइड कंटेंट पर क्लिक कीजिए, तो इस तरह से इसका कंटेंट हाइड हो जाएगा। आपको सिंपल वो ऐप्स तो ओपन दिखाई देगा पर उसके अंदर कंटेंट क्या चल रहा था वो आप यहाँ पे नहीं देख पाओगे। तो इस तरह से आप इसको भी सेलेक्ट करके यहाँ से रख सकते हैं। इस फोन के अंदर आपको वर्चुअल रैम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। जितनी जीबी का रैम इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल रहा है उतना ही आप और भी एक्सपेंड कर सकते हो। इसको करना चाहते हो तो फोन की setting में जाइए और यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने के बाद फोन अबाउट पर क्लिक करना है। आपको रैम ऑप्शन पर क्लिक करके आपकी जितनी जीबी आपको रैम एक्सपेंड करना है उतना आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो। इसके बाद फोन को रीस्टार्ट करके आप बहुत आसानी से अपनी रैम एक्सपेंड कर पाओगे। फोन के अंदर आपको स्क्रीनशॉट के काफी अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं। इस फोन में थ्री फिंगर से डाउन करेंगे स्क्रीनशॉट आपको देखने को मिल जाएगा। फोन का volume down button and power button एक साथ प्रेस करेंगे तब भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले पाएंगे। इसके अलावा स्क्रीन पर थ्री फिंगर से होल्ड करके रखेंगे तो अब आप एरिया को सेलेक्ट कर सकते हो जिस एरिया का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए। तो यहाँ पे आपको ये भी फीचर काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सर्कल वगैरह कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, टाइटल वगैरह डाल सकते हैं इस एडिट ऑप्शन में ही। तो ये सब ऑप्शन आपको नीचे की साइड मिलेंगे, यहाँ क्लिक करके आप डायरेक्ट सेव कर पाओगे इसको। इसके अलावा आप गोल टाइप स्क्रीनशॉट भी यहीं पे बना सकते हो, जिसके लिए स्क्रीन पर आपको फिर से होल्ड करके रखना होगा थ्री फिंगर से। एंड इसके लिए इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप गोल टाइप स्क्रीनशॉट कुछ इस तरह से बना सकते हो। तो ये भी आपको काफी अच्छा फीचर देखने को मिल जाएगा। वैसे एक और फीचर आपको देखने को मिल जाता है, आप एरिया को भी सेलेक्ट कर सकते हो जिस एरिया का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए। तो इसके लिए भी आपको थ्री फिंगर से होल्ड करना होगा। इसके लिए इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप एरिया को कुछ इस तरह से भी सेलेक्ट कर सकते हैं जिस टाइप का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए। आपका कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिलेगा, इसको ऑन करेंगे यहाँ पे तो यहाँ क्लिक करके भी आप डायरेक्टली इस फोन से स्क्रीनशॉट बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ यूजफुल फीचर इस फोन के जिसके बारे में आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर चुका हूँ। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वाला वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.